Hello everyone, welcome back to my channel Mathematics by Pavan Saxena. तो आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं class eight का chapter number ten, construction of quadrilaterals. इसमें हम बनाएंगे quadrilateral के बहुत सारे types like square, rhombus, rectangle, parallelogram, line parallel draw करेंगे। ये सारी चीजें हम इसमें इसमें कंस्ट्रक्ट करेंगे। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं इसकी एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन। तो टेन पॉइंट वन में फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, construct a quadrilateral A B C D. हमें एक A B C D construct करना है। देखिए बेसिक चीज, सबसे पहले आपको बनाने से पहले एक रफली वहां पर उसका डायग्राम बना लें, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन पर आते हैं। इसमें कह रहा है construct a quadrilateral A B C D. तो सबसे पहले हम एक रफली ए बी सी डी बना लें, ए बी सी डी। इसके बाद जो जो डायमेंशन इसमें मेंशन करी हुई है उसे हम यहाँ पर फिगर में दिखा दें। देखिए ए बी दे रखा है three point six centimetre, B C दे रखा है five point six centimetre, C D दे रखा है five centimetre and D A दे रखा है five point five centimetre and one diagonal A C six point nine. तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है। अगर आपने ये रफली डायग्राम बना लिया, अब इसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी construction करने में, क्योंकि आपको पता है कि हमें कौन सा आर्क कहां से लगाना है। देखिए सबसे पहले हम ए बी या बी सी या ए डी या डी सी, जब हमारे पास four side and one diagonal दे रखा है, आप कोई सी भी लाइन नीचे ड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूं, यहां से मैंने एक ए बी लाइन ड्रॉ की है, ए बी, और जिसकी डायमेंशन दे रखी है three point six centimetre. three point six centimetre draw करने के बाद देखिए सी को लाने के लिए दो पॉइंट हैं, एक तो ए सी और एक बी सी, लेकिन डी को लाने के लिए एक ए डी और सी डी है। मतलब अगर बी डी होता तो हम पहले डी को ला सकते थे, लेकिन यहां दे रखा है ए सी और बी सी, दोनों की डायमेंशन हमें जो पता है, जो नोन क्वांटिटी है, हम उसकी बात करेंगे। तो ए सी और बी सी दे रखा है, इसका मतलब हम पहले सी ला सकते हैं। तो बी से ये फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर की डिस्टेंस हम फिल करेंगे कंपास में, और यहां से फाइव पॉइंट सिक्स का आर्क लगाएंगे।
क्लियर। और डिस्टेंस आप स्केल को कंपास में ऐसे रख के फील ना करें। सबसे सिंपल तरीका है आप सीधे स्केल रखें और यहां से फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लें रफली जगह पर। ड्रॉ नहीं कर रहे हैं तो यहां से इस तरह से डैश लगा दें कि ये मेरी फाइव पॉइंट सिक्स है, और फिर ये डिस्टेंस आपको कंपास में लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि अगर हम स्केल रख के उस पर कंपास से नापते हैं तो one M M, two M M, three M M हमारा कंपास थोड़ा बहुत आगे पीछे होता है तो वो गलत हो ही जाता है। तो इसलिए आपको सबसे बढ़िया तरीका ये है कि आप यहाँ और यहाँ स्केल रखें, फाइव पॉइंट सिक्स मेंशन कर दें और फिर यहाँ कंपास रख के आसानी से मेजर कर सकते हैं। तो ये बात क्लियर हो गई। तो यहाँ से मैंने बी से फाइव पॉइंट सिक्स का आर्क लगाया। इसके बाद सी को लाने के लिए एक ए सी भी दे रखा है, तो यहाँ से फिर से मैंने सिक्स पॉइंट नाइन का यहाँ से लगा लिया ये, और ये मेजर करी, यहाँ से सिक्स पॉइंट नाइन का एक आर्क यहाँ से लगाया और फिर इसे मिला दिया। ये है हमारा सिक्स पॉइंट नाइन सेंटीमीटर। तो ये एक ट्रायंगल फॉर्म हो गया, हमारा आधा वर्क कंप्लीट हो चुका है। अब हमें लेके आना, ये पॉइंट हमारा आ जाएगा सी। अब लेके आना है हमें डी। डी से दो चीज जुड़ी हुई है, सी और ए। तो डी सी भी पता है हमें, डी ए भी पता है। अब सी से डी के लिए फाइव सेंटीमीटर का आर्क लगाएंगे यहां से, और फिर ए से फाइव पॉइंट फाइव का आर्क लगाएंगे यहां से। तो ये है हमारा फाइव सेंटीमीटर का और ये है हमारा फाइव पॉइंट फाइव, और इस पॉइंट को आप ए से और इसको सी से मिला दीजिए। तो ये बन गया आपका quadrilateral. क्लियर है। सबसे पहले हमने ए बी ड्रॉ की, फिर बी से एक आर्क लगाया, फिर ए से एक आर्क लगाया, हमें सी पॉइंट मिल गया। अब सी पॉइंट मिलने के बाद सी से एक आर्क लगाया डी के लिए और ए से एक आर्क लगाया डी के लिए। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हुआ। अब आता है इसके steps of construction पर। स्टेप्स में क्या करना है, जैसे जैसे आप ये बनाते गए हैं वैसे वैसे उनके स्टेप लिखते जाएं। स्टेप सबसे वन नंबर पर है, सबसे पहले हमने क्या किया था कि ए बी को थ्री पॉइंट सिक्स ड्रॉ की थी, तो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में draw A B equals to three point six centimetre. Clear हो गई बात। इसके बाद जब हमने ए बी ड्रॉ की, फिर बी और ए को सेंटर मान के फाइव पॉइंट सिक्स और सिक्स पॉइंट नाइन का आर्क लगाया। तो सबसे पहले क्या लिया हमने, take B as a centre. Circle बनाते तो सेंटर लेते हैं, उसी तरीके से बी को सेंटर लिया एंड रेडियस हमने के ली three five point six centimetre. मतलब take B as a centre, radius five point six centimetre, draw an arc Clear हो गया। बी से हमने सेंटर लिया, रेडियस फाइव पॉइंट सिक्स ली है और एक आर्क लगा दिया ऊपर। थर्ड स्टेप में क्या किया हमने, टेक, अब ए को सेंटर लिया हमने, A as a centre, same लिखना है। रेडियस क्या लिए हमने six point nine centimetre, draw an arc. अब इस आर्क ने प्रीवियस आर्क को कट करा है सी पर, तो इसके आगे ये और लिखना है which cuts the previous arc at C। तो हमें C मिल गया। हमने क्या करा, A C और B C को ज्वाइन कर दिया। तो ज्वाइन या meet A C and B C. इसके बाद क्या करा हमने, C को सेंटर माना और फाइव सेंटीमीटर के रेडियस लेके आर्क लगाया, A को सेंटर माना फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की रेडियस लेके आर्क लगाया। तो फिफ्थ स्टेप में आ जाएगा take C as a centre, radius radius लिए हमने फाइव सेंटीमीटर और इसके बाद ड्रॉ एन आर्क। सी पर रखकर फाइव सेंटीमीटर की रेडियस लेके हमने एक आर्क लगा दिया। सेम क्वेश्चन, ये सेकंड स्टेप की तरह लैंग्वेज है, एक ही दो स्टेप आपको ढंग से आपको पता होना चाहिए, बाकी सब आपको सेम लगेंगे। फिर हमने क्या करा, टेक ए सेंटर लिया और रेडियस कितनी ली है हमने फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और ड्रॉ एन आर्क। अब इस आर्क ने प्रीवियस आर्क को डी पर कट करा है, तो ये ऊपर वाली line which cut the previous arc at D. Clear, ये ध्यान रखना, ये ऊपर वाली लाइन यहां पर नीचे मेंशन होगी। तो यहां से हमें क्या मिला, D. Join C D and A D, join C D and A D. C D A D मिलाने के बाद आपको रिक्वायर्ड quadrilateral बन गया। तो एट स्टेप में आ जाएगा A B C D is a required quadrilateral. Required quadrilateral को शॉर्ट में लिख सकते हैं। रिक्वायर्ड मतलब जो हमें क्वेश्चन में पूछा गया था, जरूरी। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हुआ। सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए आपको बेसिक चीज पता होना चाहिए इसमें, अगर आपको बेसिक चीजें पता हो गई तो आप बिल्कुल सेम इसी की तरह कर सकते हैं। सेकंड में है construct a quadrilateral at W X Y Z. रफली बना ले पहले एक, तो W X Y Z. अब जो डायमेंशन दे रखी है, डब्ल्यू एक्स दे रखा है थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, इसके बाद एक्स वाई दे रखा है फाइव पॉइंट एट सेंटीमीटर, इसके बाद वाई जेड दे रखा है फोर पॉइंट टू और डब्ल्यू जेड दे रखा है फोर पॉइंट फाइव, और इसके बाद हमारे एक डायगोनल दे रखा है एक्स जेड, एक्स जेड अब इसके बाद ये वाला डायगोनल है और ये दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर। तो सेम है बिल्कुल, पहला आपको ये डायगोनल दे रखा था, अब आपको ये डायगोनल दे रखा है। स्टेप्स आपको ध्यान रखने हैं कैसे लिखने हैं और ये construction हम कराते हैं। सबसे पहले हमने डब्ल्यू एक्स को ड्रॉ कर लिया, ये हमारा W, ये X और डायमेंशन है इसकी three point six centimetre. Clear. इसके बाद हमारे जो Y है, Y को लाने के लिए Z और X चाहिए, तो अभी Z नहीं है केवल X है, लेकिन Z को लाने के लिए W और X चाहिए, तो W भी है हमारे पास, X भी है हमारे पास, W Z X। तो हम Z को लेके आएंगे पहले, तो W Z four point five और X Z six centimetre. तो take W as a centre, radius four point five centimetre and draw an arc. यहां से हमने थ्री पॉइंट सिक्स से फोर पॉइंट फाइव थोड़ा ज्यादा होगी, एक आर्क लगा दिया। कितने सेंटीमीटर का? फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का। डायगोनल सिक्स सेंटीमीटर है, यहां रखा, सिक्स सेंटीमीटर की डिस्टेंस ली और एक आर्क लगा दिया और इससे मिला दिया। तो पहले हमारा पॉइंट क्या मिल गया अब Z, और ये जो एक्स जेड है या जेड एक्स है वो है सिक्स सेंटीमीटर। अब Y को लाने के लिए एक्स वाई और जेड वाई होना चाहिए, दोनों दे रखे हैं। तो यहां से Z को सेंटर मान के फोर पॉइंट टू रेडियस लेके फोर पॉइंट टू का आर्क लगाएंगे यहां से, और इसके बाद x को सेंटर मान के फाइव पॉइंट एट सेंटीमीटर की रेडियस लेके फाइव पॉइंट एट का आर्क लगाएंगे, जो कि कट करेगा प्रीवियस आर्क को y पर, और इसे ज्वाइन कर देंगे। यहां लिख दें फाइव पॉइंट एट सेंटीमीटर, ये सिक्स पॉइंट टू। जो भी लाइन आप ड्रॉ कर रहे हैं उससे मिलाने के बाद आप उसमें डायमेंशन जरूर लिख दें कि कौन सी लाइन कितने सेंटीमीटर की है। क्लियर हो गया? तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी कंप्लीट हो गया। स्टेप्स आपको बिल्कुल सेम ऐसे लिखने। सबसे पहले हमने क्या करा, draw W X equals to three point six centimetre. इसके बाद हमने W को सेंटर मान के फोर पॉइंट फाइव का लगाया, तो take W as a centre, radius four point five centimetre, draw an arc. फिर x को सेंटर मान के, तो take X as a centre, radius हम क्या ले लेंगे six centimetre, draw an arc which cut the previous arc at Z. Same है। तो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए, मैं इसी में इसके स्टेप लिख देता हूं।
नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। सबसे पहले हमने क्या करा, इसे यहाँ से साफ कर दें। सबसे पहले हमने W X equals to three point six draw किया, W X equals to three point six centimetre. इसके बाद W का सेंटर मान के तो take W as a centre और रेडियस ली है हमने फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और ड्रॉ एन आर्क। इसके बाद हमने x को सेंटर लिया और सिक्स सेंटीमीटर का आर्क लगाया, तो यहाँ केवल ये सिक्स सेंटीमीटर का आर्क लगाया, which cut the previous arc at Z, जिसने प्रीवियस आर्क को Z पर कट करा। तो उसके बाद हमने क्या करा, W Z और एक्स जेड को मिला दिया, तो W Z and X Z। फिर Z और X को लिया है हमने, तो take Z as a centre, तो यहां पर क्या आ जाएगा, Z as a centre. Radius लिया हमने फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, तो यहां आ जाएगा four point two centimetre. Draw an arc. फिर हमने x को एस सेंटर माना, तो take X as a centre, radius लिए हमने फाइव पॉइंट एट, तो यहां पर आप एट बना दें और draw an arc which cut the previous arc at Y, और हमने इसके बाद ज्वाइन कर दिया Z Y and X Y. तो हमारे पास रिक्वायर्ड quadrilateral क्या आ गया, तो W X Y Z is a required quadrilateral. Clear? तो सेम स्टेप कुछ नहीं करा, केवल पॉइंट चेंज किए। आप इसी तरीके से इसके आगे वाले क्वेश्चन के भी स्टेप लिख सकते हैं। क्लियर है? नोट कर सकते हैं। तो अब आते हैं उसके क्वेश्चन नंबर थ्री पर, construct a quadrilateral nest N E S T in which dimension दे रखी है इसमें, और हमारे पास इसमें अब एक एंगल दे रखा है। देखिए सबसे पहले वही चीज़ जो आपको पहले मैं बता चुका हूँ, एक quadrilateral आप रफली बना लीजिए जिसका नाम है एन ई एस टी। देखिए आप ये रफली डायग्राम बना रहे हैं, इसमें आप डायमेंशन या एंगल से कोई मतलब नहीं है। रफली का मतलब है कि आप कोई भी लाइन कोई भी कैसे भी ले सकते हैं, लेकिन नेस्ट बना रहे हैं तो सीरीज से होना चाहिए, एन ई एस टी। ऐसा ना हो कि एन ई एस टी, ठीक है। अगर आप क्लॉकवाइज ले रहे हैं तो क्लॉकवाइज लीजिए, एंटी क्लॉकवाइज ले रहे हैं तो एंटी क्लॉकवाइज लीजिए, लेकिन नेम सीरियल से होना चाहिए। तो एन ई एस टी में एन ई दे रखा है six point five centimetre, E S दे रखा है थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर और एस टी दे रखा है फाइव सेंटीमीटर। इसके बाद N T five point seven centimetre and angle E दे रखा है सेवेंटी फाइव और ये एंगल हमारा सेवेंटी फाइव लग नहीं रहा है, लेकिन फिर भी आपको रफली है तो रफली रहेगा।
देखिए कैसे ड्रॉ करना है इसे। फिर से मैंने बताया था कि आप अभी तक वो लाइन ड्रॉ कर रहे थे इसमें एक डायगोनल दे रखा था उस साइड से। अभी इसमें भी हम क्या करेंगे, इन दोनों को तो ड्रॉ नहीं कर सकते क्योंकि इसमें हमारे पास टी एस ड्रॉ करने के बाद ई लाने के लिए केवल एक ही पॉइंट है, टी ई नहीं है। एन लाने के लिए टी एन है, एस एन नहीं है। ठीक है, तो हम एन ई ड्रॉ कर सकते हैं या ई एस ड्रॉ कर सकते हैं, इन दोनों में से आप कोई भी लाइन ड्रॉ कर सकते हो। देखिए सबसे पहले हमने स्टेप नंबर वन में क्या करा कि एन ई लाइन ड्रॉ कर ली सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो हमने यहां पर एक एन ई, इसका नाम है सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर dimension है और नाम है एन ई। ई से सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल बनाया, तो आपको एंगल भी बनाना आना चाहिए। सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल बनाने के लिए सबसे पहले ई पॉइंट पर रख के एक सेमी सर्कल बनाया। यहां से रखेंगे अब, क्योंकि अब लाइन हमारी इधर है, पहला आर्क जब लगता है तो वो सिक्सटी डिग्री का होता है, और यहां पर रख के फिर कंपास दूसरा आर्क जो लगता है वो वन ट्वेंटी का। बात समझ रहे? यहां और यहां की डिस्टेंस अब आपकी चेंज नहीं होना चाहिए। यहां रख के एक आर्क लगाया, पहला सिक्सटी डिग्री का, दूसरा वन ट्वेंटी का, इन दोनों के बीच में होता है नाइंटी। तो अब यहां से रख के एक आर्क ऊपर और इधर से रख के एक आर्क ऊपर, तो ये आपका नाइंटी का बन गया। हमें ये चाहिए नहीं, लेकिन आपको सेवेंटी फाइव बनाने के लिए नाइंटी बनाना आना चाहिए। अब सिक्सटी और नाइंटी के बिल्कुल बीच में होता है सेवेंटी फाइव। सिक्सटी में फिफ्टीन ऐड कर दीजिए या नाइंटी में फिफ्टीन माइनस कर दीजिए, मतलब ये वाला जो एंगल है इसका हाफ। तो यहां से एक आर्क लगाना है। अब डिस्टेंस आप थोड़ा बहुत बड़ा कटा सकते हैं, कितनी भी डिस्टेंस का यहां से रख के आर्क लगा दीजिए और इसको कट करने के लिए एक आर्क यहां से। तो ये जो आपका एंगल बनेगा ये बनेगा सेवेंटी फाइव डिग्री का। तो देखिए आपको एंगल मस्ट है, ये तो बनाने आना चाहिए सेवेंटी फाइव जितने भी डिग्री के एंगल आते हैं जो हमारे कंपास से बन सकते हैं। क्लियर? तो ये आपका सेवेंटी फाइव बनने के बाद यहां से हम थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर का आर्क लगाएंगे ई से एस के लिए, क्योंकि ये इस लाइन पर तो एस है। तो यहां से हमने थ्री पॉइंट एट डिस्टेंस फिल की और एक आर्क लगा दिया, इसका नाम है एस। इसका नाम डाल दीजिए यहां पर एक एक्स, क्योंकि ये लाइन तो आगे बढ़ती जाएगी, तो उस पॉइंट को हमने डाल दिया एक्स। ये ई एस जो दे रखा है वो है थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर। क्लियर हो गया, तीन पॉइंट आ गया हमारे पास। अब एस आने के बाद टी लाने के लिए एस टी और एन टी दोनों हैं, तो एस टी एस पर रखिए, फाइव सेंटीमीटर डिस्टेंस का आर्क फिल करिए और एक लगा दीजिए। एन पर रखिए, फाइव पॉइंट सेवन का आर्क फिल करिए और फाइव पॉइंट सेवन लगा दीजिए और इसे मिला दीजिए।
T, और ये हमारा है फाइव सेंटीमीटर का और ये है फाइव पॉइंट सेवन सेंटीमीटर। तो ये रिक्वायर्ड हमारा quadrilateral बन गया। देखिए आर्क आपको कहां लगाना है ये आपको बताएगा आपका ये रफली डायग्राम। जैसे कि हमने फाइव सेंटीमीटर आर्क इधर ही क्यों लगाया, इधर क्यों नहीं लगाया, क्योंकि N E S T diagram हमारा ऐसे बना है, तो हम वहां से इधर ही तो आर्क लगाएंगे। और इस आर्क को कट करने के लिए आपको जो डायरेक्शन चाहिए वो ये आर्क बता रहा है यहां पर रख के कि आपको किधर लगाना है, इसको कट करना है, ना कि नीचे या ऊपर। और आर्क छोटे से छोटे रखिए कि आपको जिसमें पता लग सके कि हाँ ये इंटरसेक्शन यहाँ हो रहा है। ज़्यादा बड़े आर्क भी मत लगाइएगा, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो और आर्क लगेंगे वो आपस में मिल जाएंगे, फिर आपको ये कंफ्यूजन होगा कि ये किसका आर्क था, ये किसका आर्क है। और दूसरी चीज़, आपकी पेंसिल बिल्कुल शार्प रहना चाहिए, क्योंकि construction में, ज्योमेट्री में आपको यही देखा जाता है कि आप ये जो construction कर रहे हैं वो कितनी सफाई से कर रहे हैं। पेंसिल का ही यूज होता है, पेन का यूज नहीं होता है। और पेन का यूज करेंगे तो आपको पूरा उसमें कट जाएगा, जीरो मार्क्स मिलेगा। आपके लिए भी है, क्योंकि अगर आप पेन से बनाएंगे तो आप उससे इरेज नहीं कर पाएंगे, पेंसिल से बनाएंगे आप उससे दस बार इरेज कर सकते हैं। और पेंसिल आपकी बिल्कुल शार्प होना चाहिए, बिल्कुल मोटी नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज, आप एक आर्क जो लगा रहे हैं वो एक बार में ही आना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि आपने एक आर्क लगाया फिर इसके बाद कम से कम तीन चार आर्क लगा दी उसी पे गड़ाने के लिए, एक आर्क में भी दिख जाएगा। तो पेंसिल अगर ज़्यादा गड़ाएंगे तो देखिए इतनी डिस्टेंस कम से कम वन सेंटीमीटर तो आप आर्क में ही घेर देंगे, तो वो भी आपकी एक मिस्टेक मानी जाएगी और उसमें भी मार्क्स कटेंगे। तो इसीलिए आप जो भी कर रहे हैं बहुत सफाई से करें। अगर एक बार में नहीं बन रहा है तो आप दूसरी बार प्रैक्टिस करें, तीसरी बार करें, लेकिन वो होना क्लियर चाहिए। तो ये बात आपकी समझ में आ गई। तो ये आपका नेक्स्ट बन गया। स्टेप्स सेम जैसे आपने पहले किए थे। दो स्टेप बता रहा हूं। सबसे पहले क्या करेंगे हम ना, हमने ड्रॉ किया है N E equals to six point five centimetre. Clear हो गई बात ये। ई को सेंटर मान के हमने एक एंगल बनाया सेवेंटी फाइव और फिर आर्क वार्क लगाया ये सारा। तो आप एक सिंपल लैंग्वेज में लिखेंगे, ड्रॉ करा हमने angle N E X. Angle का नाम तो यही होगा ना, एन से स्टार्ट हो रहा है, ई पर जा रहा है, फिर एक्स से पहुंच रहा है। या सिंपल, बहुत ही simple, angle E equals to seventy five. Clear हो गई बात ये। इसके बाद क्या करा हमने, टेक ई को सेंटर लिया, ई को सेंटर मान के हमने थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर की distance Lee, radius three point eight centimetre, and draw an arc on E X and draw an arc जिसने ई एक्स लाइन को एस पर कट करा, which cut E X at S। बात क्लियर हो गई। इसके बाद आपने वही सारा वर्क करा है जो आपने पिछले क्वेश्चन में किया था। एस को सेंटर माना, फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर डिस्टेंस लेकर आर्क लगाया, एन को सेंटर माना, फाइव पॉइंट सेवन का आर्क लगाया जिसने प्रीवियस आर्क को कट करा टी पर। Join S T and N T, N E S T is a required quadrilateral. Clear हो गया, तो ये बताने की जरूरत नहीं है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, लेकिन आप स्टेप पूरे लिखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं, construct a quadrilateral A B C D with three side and two diagonal. अब आपके पास तीन साइड है और टू डायगोनल है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, सबसे पहले वही आप रफली बनाइए, ए बी सी डी आपको ड्रॉ करना है। इसमें ए बी दे रखा है six point five centimetre, A D दे रखा है five point five and B C four point two, two diagonal, A C है सेवन एंड बी डी है सिक्स पॉइंट एट। ठीक है, थोड़ा समझ लीजिएगा, रफली है तो रफली ही तरह बनाया गया है। बनाना कैसे है, ए बी ड्रॉ करिए आप, क्योंकि ए से ही सी दे रखा है, बी से ही डी दे रखा है, तो आप बेहद आसानी से बना सकते हैं। अगर आपने बी सी ड्रॉ कर ली तो आपके पास सी डी नहीं है, अगर आपने ए डी ड्रॉ कर ली तो आपके पास सी डी नहीं है। ए बी तो दोनों केस में है, ट्रायंगल बन जाएगा, लेकिन आपके पास दूसरी साइड नहीं है। तो यहां से अगर हम ये ड्रॉ करेंगे, नहीं बना सकते हम, यहां से बना सकते हैं। देखो तीनों साइड से बता के दिखाएंगे हम। सबसे पहले हम ए बी को बना रहे हैं, ठीक है। ए बी हमने लिया और ये सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का डायमेंशन है इसकी। क्लियर हो गया। ए से सी के लिए दे रखा है, बी से सी के लिए भी दे रखा है। पहले आप सी निकाल लीजिए, या ए से डी भी दे रखा है, बी से डी भी दे रखा है, तो आप चाहे डी निकाल लीजिए। दोनों कंडीशन है आपके पास, जो चाहे कर सकते हैं। तो ए को सेंटर मान के फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का आर्क लगाया और डी लाने के लिए आपके पास बी डी भी है और ये बी डी शायद सेवन है, सिक्स पॉइंट एट है, तो सिक्स पॉइंट एट का आर्क यहां से लगाया और इसको कट करा और इसे मिला दिया चुपचाप। तो ये आ गया आपका सिक्स पॉइंट एट सेंटीमीटर का और ये डी पॉइंट है। बहुत क्लियर हो गया। फिर ए से सी के लिए सेवन सेंटीमीटर का आर्क लगा दीजिए, सॉरी यहाँ नहीं, और बी से इसे कट करने के लिए फोर पॉइंट टू का आर्क लगा दीजिए और इसे आप मिला दीजिए। ये फोर पॉइंट टू है, ये सेवन सेंटीमीटर है और ये हमारा सी पॉइंट। देखिए आप सी लेके आइए या डी लेके आइए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। पहले आप ये भी ट्राइंगल पहले बना सकते हैं, आपको तीन साइड दे रखी है, ट्राइंगल ड्रॉ करना है कर सकते हैं, या ये बना लीजिए। दोनों ही केस में सी और डी मिल जाएंगे आपको अलग अलग। सी और डी को आपस में कोई ना ही डायमेंशन है ना ही कोई मतलब है, आप सी डी को मिला दीजिए, बन गया ट्राइंगल। इसके बाद सॉरी quadrilateral स्टेप्स आपको बता चुका हूं मैं कैसे ड्रॉ कर कैसे बनाने हैं। Draw A B equals to six point five, take A as a centre, radius five point five centimetre, draw an arc. Take six point eight centimetre, take B as a centre, radius six point eight centimetre, draw an arc. हमें क्या मिल गया? D. Join B D and A D. Same step आपको रिपीट करने हैं सी के लिए। Take A as a centre, radius seven centimetre, draw an arc. Take B as a centre, radius four point two centimetre, draw an arc. C मिल गया, सी को मिला दीजिए और सी डी को मिला दीजिए। हो गया क्लियर। दूसरा तरीका क्या बताया था मैंने कि आप ए डी ड्रॉ करके या बी सी ड्रॉ करके कैसे बनाएंगे। देखिए हमने ए डी ड्रॉ कर लिया, क्लियर, और ए डी की जो डायमेंशन है वो है five point five centimetre. five point five centimetre draw करने के बाद देखिए ए से क्या क्या दे रखा है, एक तो ए बी है अगर आपको बी लेके आना है पहले, और एक ए सी है अगर सी लेके आना है। लेकिन ए सी लाने के बाद डी सी नहीं है और ए बी लाने के बाद बी डी है, तो आप ये ड्रॉ कर लीजिए पहले। तो हमने यहां से क्या लेके आएंगे, पहले हम बी लेके आएंगे। ए डी ड्रॉ किया है हमने, तो ए के ऊपर है ना बी, इधर है ना बी, तो यहां होगा बी, तो हमने सिक्स पॉइंट फाइव का आर्क लगाया और डी से कट करता हुआ सिक्स पॉइंट एट का आर्क लगाया इसे काटते हुए, और इसे आप मिला दीजिए। ये है six point eight centimetre. Clear. क्या लाना है आपको? सी। देखिए सी लाने के लिए ए सी भी है और बी सी भी है, तो सी लाने के लिए ए से आर्क लगाइए सेवन सेंटीमीटर का और बी से आर्क लगाइए फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर का, इसे कट करता हुआ। तो ये आ गया आपका सी, और इसे मिला दीजिए। और ये कितना था हमारा, ए सी था सेवन और बी सी है इसमें फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो देखिए क्लॉकवाइज ही नाम है ए बी सी डी, यहाँ से ए बी सी डी। तो आप ऐसे बनाना चाहें तो ऐसे बना सकते हैं, ऐसे चाहे ऐसे बना सकते हैं, दोनों तरीके से बना सकते हैं। क्लियर, नोट कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज के इसके क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। Construct a quadrilateral A B C D with its four side and angle A equals to one twenty. Last question है। देखिए हमारे पास एक quadrilateral बनाना है ए बी सी डी। सबसे पहले भाई एक रफली डायग्राम बनाइए, इसके बाद हमें जो डायमेंशन दे रखी है, ए बी है four point five centimetre, B C है फाइव सेंटीमीटर, सी डी है फोर सेंटीमीटर, ए डी है फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर और एंगल ए है वन ट्वेंटी। बेहद आसान, four side and one angle. तो एंगल किस पे दे रखा है, ए पर। तो आप चाहे ए डी ड्रॉ कर लीजिए या ए बी ड्रॉ कर लीजिए, दोनों तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले हमने ए बी लाइन ड्रॉ की और इसकी डायमेंशन है यहाँ पर हमारे पास four point five centimetre. Angle बनाना है हमें ए से वन ट्वेंटी का। तो देखिए अभी मैंने पहले इससे बताया था, ए पर रखिए कंपास और यहाँ से एक सेमी सर्कल बना दीजिए। डिस्टेंस अभी आपकी कम बढ़नी होना चाहिए, बिल्कुल यहाँ ली है। फिर यहाँ रखना है और ये पहला आर्क सिक्सटी डिग्री का, फिर यहाँ रखना है और फिर ये दूसरा आर्क, ये हमारा वन ट्वेंटी का, और इसके बाद इसे मिलाते हुए आगे बढ़ा दीजिए। क्लियर हो गई बात ये। यहां रख के पहले एक सेमी सर्कल बनाना है, फिर यहां रख के पहला आर्क सिक्सटी डिग्री का, दूसरा आर्क वन ट्वेंटी का, तीसरा आर्क बनाएंगे तो ये वन एट्टी का लगेगा, स्ट्रेट लाइन बनेगी। फिर से बताया था कि मैंने यहां पर एक पॉइंट ले लीजिए एक्स फोर पॉइंट, इसके बाद ये ए डी दे रखा है फोर पॉइंट एट, तो आप ए से फोर पॉइंट एट की डिस्टेंस लेंगे और यहां पर एक आर्क लगा दीजिए और ये हो गया आपका डी पॉइंट। चाहे तो आप बी डी को मिला सकते हैं, लेकिन जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास अभी A B C D A B D नहीं बनाना है हमें। अब सी लेके आना है, तीन पॉइंट आ चुके हैं, तो बी सी भी दे रखा है, सी डी भी दे रखा है, तो बी से फाइव सेंटीमीटर पी को सेंटर मानेंगे, फाइव सेंटीमीटर की डिस्टेंस लेंगे और सी पर एक आर्क लगाएंगे सी के लिए। बड़ा सा आर्क भी लगा सकते हैं, क्या पता कहाँ मिले जाके। और फिर डी पर रखना है और फोर सेंटीमीटर का आर्क लगाना है, तो डी पर रख के एक फोर सेंटीमीटर का इसको कट करता हुआ थोड़ा सा कट करेगा। अब इसके बाद आपको सी पॉइंट मिल चुका है, इसे आप मिला दीजिए। तो ये हो गया सी, और ये था हमारा फाइव सेंटीमीटर का और ये सी डी था फोर सेंटीमीटर का। तो ये बन गया आपका क्वाड्रिलेटरल विद फोर साइड्स। यहां पर भी है ये four point eight centimetre, four side and one angle. Steps बहुत ही सिंपल। सबसे पहले आपने क्या करा, एक लाइन ड्रॉ की, draw A B equals to four point five centimetre. तो ये पहला स्टेप हो गया। दूसरे स्टेप में हमने एंगल ए से वन ट्वेंटी डिग्री का बनाया है, तो यहाँ वन ट्वेंटी मेंशन भी कर दें। तो draw नाम लिख सकते हैं आप बी ए एक्स, ये केवल एंगल ए, ठीक है। तो आप एट्थ क्लास में हैं तो अपना स्टैंडर्ड को मेंटेन करते हुए थोड़ा सा नेम पूरा ही लिखे थ्री लेटर्स में। तो बी ए एक्स, जिस पॉइंट पर एंगल बन रहा है वो पॉइंट कहाँ रहेगा, बीच में। तो एंगल बी ए एक्स हमारा हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री का, ठीक है। फिर हमने क्या करा, बी ए को सेंटर माना, चार पॉइंट आठ की रेडियस ली और ए एक्स पर आर्क लगाया। तो थर्ड स्टेप में आ जाएगा take A as a centre, radius कितनी ली है हमने, चार पॉइंट आठ centimetre, radius four point eight centimetre. Draw an arc, draw an arc, एक आर्क लगाया, कहां लगाया, जो कि ए एक्स को डी पर कट कर रहा है, ये वाला। तो यहां क्या लिखेंगे हम, which cuts A x, ये एक्स पॉइंट थोड़ा ऊपर है ध्यान रखिएगा, एट डी। तो इसने इस पॉइंट को कट करा डी पर। क्लियर हो गई बात ये। फिर उसके बाद हमने क्या करा, डी को सेंटर मान के ए आर्क लगाया, बी को सेंटर मान के एक आर्क लगाया। फिर इसके बाद स्टेप नंबर फोर हमने क्या करा, take B as a centre, radius, देखिए बी से जो आर्क लगाया उसकी लेंथ कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, रेडियस फाइव सेंटीमीटर। और इसके बाद क्या करा हमने, ड्रॉ एन आर्क, एक आर्क लगा दिया। इसके बाद फाइव में हमने क्या करा, टेक डी, अब डी से सेंटर मान के आर्क लगाया जिसने बी सी वाले को कट करा है, एज अ सेंटर, रेडियस लिए है हमने फोर सेंटीमीटर की, और draw an arc which cut the previous arc at C, तो which cut the previous arc at C, join D C and B C, join D C and B C. अब A B C D क्या है हमारे पास, रिक्वायर्ड quadrilateral. तो A B C D is a Required quadrilateral. Clear हो गया। तो ये आपका construction था जब आपके पास फोर साइड है, वन एंगल है, थ्री साइड्स हैं, टू डायगोनल्स हैं, थ्री फोर साइड्स हैं, वन एंगल है। तो इस टाइप के इस सभी तरह के quadrilateral आपने इसमें बना लिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो टेन पॉइंट टू होगी उसमें आपको पढ़ेंगे कि आपको कंस्ट्रक्ट करना है quadrilateral when three side and two included angle, जब इसमें दो एंगल दे रखे हो। इसके बाद आप पढ़ेंगे to construct quadrilateral when two adjacent side and three angle, दो साइड हो और तीन एंगल हो। एंड और इसके बाद पढ़ेंगे आप स्पेशल टाइप ऑफ quadrilateral आप कैसे बनाएंगे। स्पेशल टाइप में आप टाइप्स ऑफ quadrilateral पढ़ेंगे। तो ये आपकी exercise ten point one complete हुई। Thank you so much.